नमस्कार दोस्तों आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए दो रंग का एक उपसुरा सा लेडिस बूट लाए हूं जो बनाने में बहुत आसान है और पैरों में बहुत ही आरामदा है तो चलिए फ्रेंट्स इसे हम बनाते हैं इसे बनाने के लिए मैंन इसे पूरा जोती दस नमबर की सलाई पे बनेगी तो यह मैंने सिंगल दागे से पचास फंदे डाले हैं और हम दो लाइन सीधा प्लेन बनेंगे यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से सभी फंदे उल्टे यह मैंने दो बेसिक रोड डाल दिया हैं आगे से सीधा और पीछे से उल्टा अब हम अपना सेकेंडरी कलर अटैश करेंगे और चार फंदे सीधे बना लेंगे इसको ऐसे हम लपेटते चले जाएंगे ऐसे लपेटते रहेंगे तो हमें गाठ लगाने की जरूत ने पड़ेगी तो चार फंदे हमने सीधे बना लिए फिर दो फंदा हम स्लिप करेंगे और फिर छे फंदा सीधा एक दो तीन चार पांच छे फिर दो फंदा स्लिप करेंगे और फिर छे फंदा सीधा फिर दो फंदा स्लिप करेंगे और फिर छे फंदा सीधा तो इसी तरह इन ही आठ फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है छे फंदा सेकेंडरी कलर से सीधा बुलना है फिर दो फंदा स्लिप करना है फिर छे फंदा सेकेंडरी कलर से सीधा और दो फंदा स्लिप करना है तो इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे बुलनेंगे और लास्ट में चार फंद आएगा जिसे हम सेकेंडरी कलर से सीधा बनेंगे तो शुरुवात में भी हमारे पास चार फंदे हैं शुरुवात में भी हमारे पास चार फंदे हैं और लास्ट में भी चार फंदे ही आएंगे अब दिजाइन के दूसरी लाइन में है ये दो लाइन जो है वो बेसिक रो है तीसरे रो से दिजाइन हमारा शुरू है तो यह design का दूसरा line है और wrong side तो पहला फंदह हम ऐसे slip कर लेंगे फिर तीन फंदो को सीधा बोनेगे उन अपनी ओर करेंगे और slip के हुए फंदे slip कर लेंगे उन दूसरी और करेंगे बुने हुए फंदे सीधा बोनेगे slip के हुए फंदे slip कर लेंगे और बुने हुए फंदे सीधा बुनेंगे तो ऐसे करते हुए हम पूरी लाइन complete कर लेंगे लास्ट में तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे और अनतिम फंदा इसे हम उल्टा बुनेंगे और अब यह हमारा डिजाइन का तीसरा लाइन है और सामने से अब हम अपने प्राइमरी कलर से तीन फंदे सीधे बना लेंगे तीन फंदे सीधे बना लेंगे और अब यह फंदा जो हमने स्लिप किया था उसे हम पहले बुनेंगे और चौथा फंदा बाद में और अब slip किया हुए फंदे को छोड़के पहले दूसरे वाले फंदे में बैक साइड से एक सीधा फंदा बनाएंगे और अब slip किया हुए फंदा इसे हम सीधा बनेंगे तो हम slip किया हुए फंदा एक फंदे के इधर और दूसरा फंदा एक फंदे के बाद चला गया है अब चार फंदा हम सीधा बना लेंगे एक दो तीन चार यह हमने जो दूसरे कलर से छे फंदे सीधे बने थे तो बीच के यह चार फंदे उसे हम सीधा बना लेंगे अब यह slip किया हुए फंदा है यह slip किया हुए दो फंदे हैं तो इसे बनाने के लिए पहले slip की हुए फंदे को हम सीधा बनेंगे उसके बाद उसके पहले वाले फंदे को हम सीधा बनेंगे इधर से पहले दूसरे फंदे को हम बैक लूप से सीधा बनेंगे उसके बाद slip की हुए फंदे को सीधा तो हम slip किया हुआ फंदे, एक-एक फंदे के आगे या एक फंदे के पीछे चला गया फिर हम चार फंदे सीधा बुन लेंगे इसे देखिए, ये हमारे slip किया हुए फंदे थे ये हमारे slip किया हुए फंदे हैं तो इन्हें हम एक फंदे के आगे या एक फंदे के बाद करेंगे दोनों फंदे एक फंदे के आगे या एक फंदे के बाद हो जाएंगे तो इसे हम पहले slip की हुए फंदे को बुनेंगे उसके बाद इसके पहले वाले फंदे को और दुसरी और पहले slip की हुए फंदे के बाद वाला फंदा बुनेंगे तब slip की हुए फंदे को इसी तरह हर slip की हुए फंदे को एक फंदे के आगे या एक फंदे के बाद कर लेंगे और बीच में चार फंदे सीधे रहेंगे slip क्या हो फंदा है तो इसे एक फंदे के पहले कर लेंगे और दूसरे slip की होई फंदे को एक फंदे के बाद अब इन दोनों के बीच में दोनों slip की हो फंदे के बीच में एक एक फंदा दोनों साइट से आ गया दोनों slip किवे फंदे के बीच में दोनों साइड से एक एक फंदा आ गया चे फंदे थे एक फंदा इधर आ गया और एक फंदा इधर आ गया बीच में चार फंदे रह गया जिनें हम सीधा बुन लेंगे स्लिप किवे फंदा है इस दोनों slip किवे फंदों के बीच में से एक एक फंदे दोनों साइड से आ जाएंगे एक फंदा ले लिया फिर दूसरा फंदा दूसरी साइड से हम ले लेंगे और ये एक फंदे के बाद चला जाएगा तास्ट में तीन फंदा बचेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे और लांग साइड से सभी फंदे उल्टे सेवन्त रो और फ्रंट साइड तो अब यहां पे डिजाइन में थोड़ा सा चेंज आ जाएगा अब हम दो फंदे शुरुआत के दो फंदे स्लिप करेंगे और छे फंदा सेकेंडरी कलर से सीधा बुनेंगे दो तीन चार पाँच छे दो फंदा स्लिप करेंगे और छे फंदा सीधा देखिए यह जो हमने धागे धाउधर किये थे यह अमारा जो फूल बना है तो इसका यह चार फंदे और एक एक फंदे साइड से यह छे फंदे हम सेकेंडरी कलर से सीधा बुनेंगे देखिए पहले हमने यहाँ छे फंदे बुने थे तो यह तीसरा फंदा है और यह चौथा फंदा है तो इन दोनों फंदों को यानि बीच के दो फंदों को हम स्लिप करेंगे और फिर छे फंदा सीधा यानि हमारा यह तीसरा लाइन ही है दो फंदा स्लिप करेंगे छे फंदा सीधा दो फंदा स्लिप करेंगे छे फंदा सीधा और लास्ट में दो फंदा आएगा जिसे उतालेंगे अब रॉंग साइट से स्लिप के हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे स्लिप के हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे उसे हम रॉंग साइट से भी सीधा ही बुन लेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन केमपलेट कर लेंगी नाइन्थ रो और फ्रन्ट साइट अब प्राइमरी कलर से पहला फन्दा सीधा बुन लेंगे या स्लिप कर लेंगे और दूसरे फंदे को एक फंदे के बाद कर लेना है एक फंदे के बात किया और दोनों फंदों को सीधा बुन लिया फिर चार फंदे सीधे अब फिर यहां पे हमारे दो स्लिप के हुए फंदे हैं तो इन दोनों को एक एक फंदे के आगे या एक एक फंदे के बात करना है इसको एक फंदे के आगे या तो ऐसे हम जगा बदल लें एक फंदे के आगे और एक फंदे के बात करना है और फिर देखिए दोनों slip किवे फंदे के बीच में दो फंदे आ गए अब इन चारों फंदों को सीधा बन लेंगे फिर चार फंदे सीधे ये हमारे slip के हुए फंदे हैं तो पहले फंदे को एक फंदे के पहले कलेंगे और दूसरे फंदे को एक फंदे के बाद कलेंगे अब slip के हुए फंदे के बीच में दो फंदे आ गए तो अब इन चारों फंदों को सीधा बुन लेंगे फिर चार फंदे सीधे अब ये हमारे slip के हुए फंदे आ गए तो इन्हें एक फंदे के पहले और एक फंदे के बाद करना है तो इसके लिए पहले slip के हुए फंदे को हम सीधा बुन लेंगे उसके बाद इसके पहले वाले फंदे को और दूसरे फंदे को बनाने के लिए ऐसे wrong side से पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बनेंगे फिर slip की हुए फंदे को सीधा बनेंगे तो देखिए दोनों फंदों के बीच में दो फंदे आ गया है अब चार फंदे, अगले चार फंदे हम सीधा बना लेंगे line complete कर लेंगे और wrong side से सभी फंदे उल्टे देखिए friends, 10 line complete हो गया है तो दो line हमारा foundation row है आफ लाइन का ये repeated design है तो इन्ही आठो लाइनों को दोराते हुए हमें देखिए friends, ये हमारा 19 design complete हो गया है ऐसे गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदा, सोला, सत्रा, अठारा और ये 19, 19 line complete हो गया है 19 design complete हो गया है तो ये shocks मैं साथ नंबर के लिए बना रहे हूँ आपको जिस भी नंबर के लिए बनाना हो तो आप एड़ी के पास इस हिस्से को लगाए ये एड़ी के पास इस हिस्से को लगाएंगे और अंगूठी के मूल तक अंगूठी के जड़ तक देखें जहां से हमारे उंगलिया और अंगूठी अलग हो रहे हैं वहां तक हम इसको उतने बराबर इसे हम बना लेंगे जिस भी नमबर के लिए बनाना हो तो हम यही प्रक्रिया दोराएंगे इसी तरीके से हम किसी भी नमबर के लिए ये बना सकते हैं तो देखिए हमारा ये अंगूठी के पास तक आ गया है तो इतना बनाने के बात अब मेरा एक तैयार हो गया है ये दूसरा है तो मैंने यहां से स्टार्टिंग किया है तो पहले अंगुठा निकाला है, यहां पे पहले अंगुठा निकालना है, यानि इसके अपोजित हमें बनाना होगा, यानि कि हमारा अंगुठा दूसरी साइड में होगा, यह हमने देखें यहां से यह स्टार्ट हुआ है, तो अंगुठा इस साइड में है, यानि कि दूसर पेर में अंगुठा हमारा इस साइग में होगा यानि इधर की तरफ उंगलिया होंगी तो अंगुठा मैंने 19 फंदे का लगाया है और 31 फंदे पर ये उंगलिया 31 फंदे की रखी है तो हम पहले उंगलिया ही बना लेते हैं तो पहले हम उंगलिया ही बना लेते हैं तो इसके लिए हम 31 फंदा सीधा बनेंगे तो ये 31 फंदे बने जा चुके हैं और इस साइड में 19 फंदे रहे गया हैं तो अब हम चुकी अंगुठा बाद में बनाएंगे इसलिए इतने फंदे को 19 फंदे को हम अभी छोड़ देंगे और इधर से ही टर्न कर लेंगे और सभी फंदो को उल्टा बन लेंगे तो हमने सभी फंदे उल्टे बन लिये हैं और अब हम सीधी तरफ हैं तो यहाँ पे 31 फंदे हैं अब इसको भी हम दो भागों में करेंगे तो 15 फंदे इधर हो जाएंगे और 15 फंदे इधर तो हम 14 फंदो को सीधा बनेंगे यह एक हुआ दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा और चौदा तो 14 फंदे हमने बुन लिए अब हम पहले यह हमारे पास 3 फंदे हैं तो पहले अब यहाँ पे हम फंदे घटाएंगे यह हम ऐसे शेप लाने के लिए फंदे घटाएंगे तो क्या करेंगे की पहले दूसरे वाले फंदे में सलाई डालेंगे पहले फंदे में और फिर तीसरे फंदे में अब इन 3 फंदो को हम सीधा बुनते हुए 3 का एक कर लेंगे यहाँ पे हमने दो फंदे घटा दिये अब इधर की तरफ हमारे पास 14 फंदे बचे हैं तो हम उन्हें भी सीधा बुन लेंगे रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे अब हम सीधी तरफ आ गया है तो साइड साइड में 14-14 फंदे बचे हैं और एक फंदा जो हमने घटाया है वो एक सेंटर फंदा तो अब की बार हम सिर्फ तेरा फंदे ही बुनेंगे तेरे फंदे ही सीधा बुनेंगे पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर बारा फंदा सीधा तोटल हमें तेरा फंदा बुनना है फिर हमें इन तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और तीन का एक कर लेंगे पहले दूसरे वाले फंदे में डालेंगे फिर पहले वाले फंदे में और अंते में तीसरे फंदे में डालेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर हमने दो फंदों को घटा दिया शेश फंदे हम सीधा बनेंगे और रॉंग साइट से उल्टा अब हम सीधी तरफ आ गया है और डिजाइन बनने के बाद ये हमारा छे लाइन कम्प्लीट हो गया है और हमने तीसे लाइन से फंदे घटाना शुरू किया है और दो फंदे घट गया है यह लाइन हमने complete कर लिया है 10 लाइन और complete करना है यानि कि 10 लाइन में हमारे 5 फंदे और घट जाएंगे 2 फंदे, दोनों साइड से 2-2 फंदे घट गया है और 10 लाइन में 5 फंदे इधर से और 5 फंदे इधर से घट जाएंगे तो मैं आपको 10 लाइन और complete करके दिखाते हूँ देखिए friends, 14 लाइन complete हो गया है और ये 15 लाइन है और हमने हर सीधी लाइन में 3 फंदे का एक किया है अब इस समय सलाई पे 19 फंदे हैं और ये हमारा 15 लाइन यानि इस लाइन में भी हमें 3 फंदो का एक करना है पे 5 फंदे चाप दैंगे फिर पहले वाले फंदे में और फिर तीसरे फंदे में और तीनों को एक साथ लेते हुए 3 का 1 करने शेज फंदे हम सीधा बनेंगे और wrong side से सभी फंदे उलटे 17 हमी लाइन में हमारे पास 17 फंदे यहां रह गये है 4,8,12,16 और 17 सत्रहवी लाइन में हमारे पास सत्रह फंदे रह गया है तो आठ फंदे हमने बुन लिये अब इसको ऐसे हम फुल्ड करेंगे और एक तीसरी सलाई ले लेंगे यह हमारा सेंटर फंदा है अब आठ फंदे एक सलाई में और आठ फंदे दूसरी सलाई में है तो सेंटर फंदे क सब्सक्राइब करें तो दोनों सब्सक्राइब से एक फनलेंगे, लोटा मुंनेंगे और ये सेंटर फंदा जो है इसको इन दोनों फंदों के उपर ऐसे चरहा देंगे दोनों सलायों में से एक एक फंदा लेंगे सेंटर वाले फंदे को इन दोनों के उपर ऐसे चरहा देंगे हमारे फंदे पाइंड ओफ होने लगे हैं देखे तोनों सलायों में से एक एक फंदे लेंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले पिचरहाते चले जाएंगे तोनों सलायों से एक फंदा लेंगे दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए पीछे वाला फंदा आगे वाले पिचरहाते हुए दोनों से एक एक फंदा लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुनेंगे, पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चला देंगे, तो हमारे सारे फंदे देखिए, क्लोज हो गया है, हमारा ये उंगली बनके त्यार है, अब इसको थोड़ा सा ऐसे खीचेंगे, क्यों हमारे ये देखिए, उंगलियां बनके त्यार हो गए, और अब हमें अंगुठा बनाना है, तो अब हम यहाँ पे थ्रट लगाएंगे, और सभी फंदे सीधे बुनते चले जाएंगे, तो सामने से सीधा और रॉंग साइट से उल्टा बुनते हुए हम सोला लाइन कम्प्लेट कर लेंगे, तो सोला लाइन कम्प्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ, तेके फ्रेंट्स, यह हमारा सोला लाइन कम्प्लेट हो गया है, और सत्रहवा लाइन है, तो दो फंदों को एक साथ लेंगे, और एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर सीधा बुनते हुए हम बीच के फंदे पे आएंगे, तो हमारे ये उननिस फंदे थे, एक फंदा हमने घटा दिया, यह हमारा सेंटर फंदा है, अब इधर की तरफ आठ फंदा है, और इधर की तरफ दो, दो, चार, छे, आठ और दस फंदा है, यहां हमने एक फंदा घटा दिया है, याने कि इधर भी 10 फंदे हुए हैं इधर हमने 1 फंदा घटा दिया है तो अब इन 3 फंदो को यह हमारा center फंदा है तो इन 3 फंदो को हम एक साथ लेंगे पहले दूसरे वाले फंदे में याने center फंदे में slide ढारेंगे फिर उसके पहले वाले फंदे में और फिर उसके बाद वाले फंदे पर और तीनों को एक साथ लेते हुए तीन का एक कर देंगे यहाँ पर हमने दो फंदे घटा दिये अब हमारा इस साइड भी आठ फंद है और इस साइड भी देखिए और इस साइड हम तो हमने बीच के दो फंदे घटा दिये अब हम शेस फंदे सीधा बुनते हुए लास्ट दो फंदे पे आएंगे और जैसे हमने यहाँ पे दो काई किया था इसी तरह इस साइड में भी हम दो का एक कर देंगे और रॉंग साइड से उल्टा बुनते हुए सेंटर फंदे तक आएंगे तो हमने 7 फंदे बुन लिए अब हम इसको ऐसे पल्टेंगे और यह हमारा सेंटर फंदा है यह वाला हमारा सेंटर फंदा है तो इसको हम दूसरी सलाई पे ले लेंगे यानि तिसरी सलाई पे लेंगे अब 2-2 फंदों को एक साथ लेते जाएंगे और 2 का एक करेंगे और यह हमारा सिंटर फंदा है इसको इसके उपर चला देंगे या फिर हम तीन फंदों को एक साथ, तीन का एक कर लें, फिर इसको वापस तीनों फंदों को लें, तीन फंदों को एक साथ लेते हुए तीन का एक कर लें, दोनों सलायों से एक फंदा लें और सेंटर फंदा तीनों फंदों को एक साथ लें और तीन का एक कर लें, तो हमारे फंदे अब घटते चले जा रहा है, तीन-तिन फंदों को हम लेते जा रहा है और तीन का एक करते जा रहा है, तो हमने सारे फंदे घटा दिये, अब इसको हम, देखिए हमारा ये अंगुठा बन गया, उंगलिया बन गए और अब हमें इसकी सिलाई करने हैं, तो हम सुई में धागा डाल लेंगे, ये हमारे अंगुठे उंगलियों के बंदे हैं, तो अब हम इसकी सिलाई करेंगे, तो हमारी उंगलिया देखिए, उंगली की तरफ सिलाई हो, चुकि अब हम चाहें तो नीचे सिलाई कर सकते हैं, या फिर यहां से पहले अंगुठा सिल सकते हैं, तो हम अंगुठा सिलते हैं, हमें यहां सिलाई करने हैं, एड़ी की तरफ और यहां पे थोड़ा सा सिलाई करने हैं, जितना हमें हमारा पैर घुच जाएगा, उतने हिस्से को छोड़के यहां पे सिलाई कर देने हैं, इसको सीधा ऐसे कर लेंगे, डिजाइन पे ऐसे डिजाइन लगाते हुए, इसकी सिलाई करेंगे, यह हमारा देखिए, सिलाई हो चुका है, और अब हमें बस एड़ी की तरफ सिलाई करने हैं, और थोड़ा सा क्रोशिय का काम है, तो हम एंडी की तरफ सिल लेते हैं हम चाहें तो सीधी तरफ से सिलें चाहें उल्टी तरफ से सिलें किदर से भी हम सिलाई कर सकते हैं हमारा यह जूता देखिए एंकल यह हमारा त्यार हो गया अब हमें बस इसमें यहां पर थोड़ी सी क्रोशिय की काम करने हैं क्रोश को हम कहीं से भी शुरू कर सकते हैं तो हम ऐसे क्रोशिया इंसर्ट करेंगे एक लूप निकालेंगे और इस सिरे को दूसरी साइड में ऐसे कर देंगे तो यह निकलेगा नहीं फिर हम ने इसको फिक्स कर दिया अब हम चार चैन बनाएंगे एक दो तीन चार और एक दो बल लेंगे ऐसे क्रोशिय पर दो बार लपेटेंगे और पहले बाले चेन में हम इसको डालेंगे और एक लूप निकालेंगे अब क्रोशिय पर चार धागे हैं चार फंदे हैं इसको हम तीन बार में खतम करेंगे एक बार में दो खतम किया दूसरी बार में दो खतम किया और तीसरी बार में दो खतम किया और इसको ऐसे हम सिंगल क्रोशिय से ऐसे टक कर देंगे फिर हम चार चेन लेंगे एक दो तीन चार और दो बन लेंगे पहले वाले चेन में हम क्रोशिया डालेंगे और एक लूप निकाल लेंगे और इन चार फंदो को तीन बान में खतम करेंगे एक, दो, तीन इसे कहते हैं ट्रिपल क्रोशिया और फिर इसको ऐसे लगाएंगे और इसे सिंगल क्रोशिया से टक कर लेंगे फिर चार हम बनाएंगे तीन बार में खतम करेंगे इसको लिटाएंगे और ऐसे इसे लगा देंगे तो यह हमारे देखिए बनना शुरू हो गया है तो इसी तरह हम करते हुए चारो तरफ इसकी एजिंग कर लेंगे तो हम ऐसे ही करते हुए इसकी एजिंग चारो तरफ कर लेंगे तो मैं इसे कंप्लीट करके आपको दिखाते हुँ तो देखिए फ्रेंट्स जूती बनके त्यार है आशा है आपको अच्छी लगी होगी आशा है आपको पसंद आएगा तो प्लीस लाइख शेर और सबस्क्राइब तो प्लीस लाइख शेर और सबस्क्राइब